Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Types Of Digital एविडेंसेस के बारे में। इससे पहले हमने बात करी थी Digital एविडेंसेस क्या होते हैं, evidences क्या होते हैं एंड वो कितने टाइप्स के होते हैं। आज पर्टिकुलरली हम बात करेंगे जो Digital Evidence होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं, इसमें Digital Evidence में हम किन किन चीज़ों को इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये सारी ही चीज़ों के बारे में आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि इस video को सभी के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि जिसको भी इनके बारे में जानना हो उन तक ये video पहुँच सके। तो अभी स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें Digital Evidence में आपके बहुत अलग-अलग तरह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आती हैं जो कि कहीं ना कहीं जितना भी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में डेटा होता है उसको स्टोर करने के लिए किसी भी अलग-अलग तरह से मीडियम में उनका यूज़ होता है। अब उसमें से आपके अलग-अलग जो टाइप्स हैं वो एक-एक करके हम देख लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर हम बात करें मैग्नेटिक टेप की, तो जो मैग्नेटिक टेप होता है ये एक तरह का रिकॉर्डिंग मीडियम होता है जिसमें कि एक थिन प्लास्टिक की स्ट्रिप होती है जिसके के ऊपर मैग्नेटिक मटेरियल की बहुत ही फाइन कोटिंग रहती है और उसका यूज़ बेसिकली डेटा को स्टोर करने के लिए करते हैं। और ये बेसिकली जितनी भी रिकॉर्डिंग ऑडियो होती हैं, वीडियोस होते हैं, digital डेटा होता है, उसको स्टोर करने के लिए बेसिकली यूज़ करते हैं। अ, पुराने टाइम में आपने सुना होगा कुछ कैसेट्स होती थी, तो वो जो कैसेट होती थी, यहाँ पर आप इस डायग्राम में देख सकते हो, इस कैसेट में ये जो सर्कुलर टाइप में यूज़ करा गया है ये एक तरह का आपका मैग्नेटिक टेप ही है। यहाँ पर आप देख सकते हो सिंगल मैग्नेटिक टेप है और इस इमेज में आपका कैसेट के अंदर मैग्नेटिक टेप लगाया गया है। और मैग्नेटिक टेप का यूज़ जो भी ऑडियोज़ होते हैं, वीडियोज़ होते हैं, उसको स्टोर करने के लिए हम करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें फ्लॉपी डिस्क की, तो फ्लॉपी डिस्क क्या है, एक तरह का स्मॉल पोर्टेबल मैग्नेटिक डिस्क है जिसका यूज़ बेसिकली सिंपल वही चीज़ है, डेटा को स्टोर करने के लिए, कंप्यूटर के डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए हम यूज़ करते हैं। इसको हम डिस्केट या फिर फ्लॉपी भी कहते हैं। एंड, uh, इसमें जो स्पीड होती है फ्लॉपी डिस्क की, वो अगर हम हार्ड डिस्क के साथ में कंपेयर करें, हार्ड डिस्क क्या होता है, आपके जो सीपीयू होता है, सीपीयू में जो भी डेटा स्टोर होता है वो उसकी हार्ड डिस्क में होता है। तो अगर फ्लॉपी डिस्क की स्पीड की अगर हम बात करें, उसका अगर हम कंपैरिजन करें हार्ड डिस्क से, तो फ्लॉपी डिस्क की जो स्पीड होती है वो स्लो होती है। एंड अगर हम इसकी स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो स्टोरेज कैपेसिटी भी हार्ड डिस्क के कंपैरिजन में काफ़ी कम होती है। एंड ये जो फ्लॉपी डिस्क होती हैं ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होती हैं एंड, uh, अगर इनके हम स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो कंपेरेटिवली बहुत कम हो जाती है, हंड्रेड के बी से लेकर के one point four four M B, ठीक है। तो फ्लॉपी डिस्क का स्टोरेज बस इतना ही होता है। तो ये जो मैग्नेटिक टेप है, जो फ्लॉपी डिस्क है, ये जो है अब प्रेजेंट टाइम में इनका यूज़ ना के बराबर है, बट जब स्टार्टिंग हुई थी, जब इनका डेवलपमेंट हुआ था, तो स्टार्टिंग में इनका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता था। अब जो है, अ, डेटा को स्टोर करने के लिए बहुत सारे अलग-अलग मीडियम आ गए हैं, जैसे कि आपका, अ, यूएसबी डिवाइसेस होती हैं, उसके अलावा आपके मेमोरी कार्ड्स होते हैं, तो मेमोरी कार्ड्स भी उतना यूज़ नहीं होते हैं। आपका जितना भी डेटा रहता है वो क्लाउड स्टोरेज में ही आपका स्टोर होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं धीरे धीरे करके एलिमिनेट होती जाती हैं, बट ऐसा नहीं है कि इनका यूज़ जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा, थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं आपको मिल ज़रूर से जाएगा। इसलिए आपको पता होना चाहिए, इनकी स्टोरेज कैपेसिटी भी आपको पता होना चाहिए। और ये बेसिकली कुछ ऐसे हैं जहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर में आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो इसलिए हम इनको सेपरेटली पढ़ रहे हैं। यहाँ पर ये आपकी इमेज में देख सकते हो कुछ फ्लॉपी डिस्क किस तरह की होती है। आगे अगर हम बात करें कॉम्पैक्ट डिस्क की, जिसको शॉर्ट में हम सीडी बोलते हैं, तो ये एक तरह का पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक डिस्क है with one or more metal layers that is used for storing digital data. जो भी digital डेटा होता है उसको स्टोर करने के लिए मल्टीपल मेटल की लेयर्स यहाँ पर यूज़ करी जाती हैं। और ये जो, अ, लेयर्स होती हैं ये आपकी पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की डिस्क होती है, जिसको कि हम कॉम्पैक्ट डिस्क बोलते हैं। ये एक तरह का स्टैंडर्ड मीडियम है for distributing large quantities of information in a dependable package. And अगर हम इनकी, अ, कैपेसिटी की बात करें तो 80 मिनट की जो ऑडियो होती है या फिर 60 मेगाबाइट्स से लेकर के 700 एमबी तक के डेटा को कॉम्पैक्ट डिस्क के अंदर स्टोर किया जा सकता है। अगर हम टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो 80 मिनट्स की ऑडियो, और अगर हम, अ, एम बी या के बी में बात करें तो 650 एमबी से लेकर के 700 एमबी तक के डेटा को हम इसमें स्टोर कर सकते हैं। उसके अलावा जो सीडी होती हैं ये दो डायमीटर में होती हैं। एक स्टैंडर्ड सीडी होती है जिसका, अ, अ, जो डायमीटर होता है वो 120 एम एम होता है, और यहीं पर एक मिनी सीडी आती है जिसका डायमीटर होता है 80 एम एम। अब ये जो सीडी होती हैं इनको भी हम तीन तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं। एक हो गया सीडी रोम, एक हो गया सी डी आर, एक हो गया सी डी आर डब्ल्यू। तो सी डी रोम क्या है? Compact disc read only memory. C D R जो है आपका compact disc recordable, and C D R W यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल।
तो सीडी रोम रीड ओनली यानी कि जहाँ पर हम सिर्फ डेटा को रीड कर सकते हैं, सिर्फ डेटा में जो भी डेटा स्टोर यहाँ पर ऑलरेडी एक बार किया जा चुका है उसको बस हम एक बार देख सकते हैं, ठीक है। रिकॉर्डेबल यानी कि ऐसी सीडी जहाँ पर हम डेटा को रिकॉर्ड कर सकते हैं। रीराइटेबल यानी कि एक बार डेटा इसके अंदर आ चुका है, अब उसके बाद में अगर हमको उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करने हैं, कुछ चेंजेस करने हैं, तो हम उसमें वो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन तरह की आपकी सीडी रहती है और सीडी कुछ इस तरह की रहती है, उम्मीद करती हूँ सबको पता होगा। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर आपका नेक्स्ट है डीवीडी। डीवीडी क्या है? इसकी फुल फॉर्म होती है, फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, digital वर्सेटाइल डिस्क या फिर इसको हम digital वीडियो डिस्क कहते हैं। तो दोनों ही फुल फॉर्म है इसकी डीवीडी की, इसको आपको याद रखना पड़ेगा। उसके अलावा अगर हम इसकी स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो सीडी के कंपैरिजन में इसकी स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी अच्छी होती है। और यहाँ पर जो डीवीडी की एक सिंगल लेयर होती है वो कम से कम 4.7 जीबी के डेटा को स्टोर कर सकती है। और यहीं पर अगर दो लेयर हैं डीवीडी की तो इसमें आपका 8.5 जीबी तक का डेटा यहाँ पर स्टोर हो जाता है। और ये जो वेरिएंट्स हैं basically maximum to maximum 17.08 GB तक के डेटा को स्टोर कर सकते हैं। तो डीवीडी के अगर हम बात करें मिनिमम स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है 4.7 जीबी और मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है तो 17.08 जीबी। तो ये दोनों ही पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से याद रखने पड़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट यहीं पर अगर हम बात करें एच डी डी वी डी की, तो एच डी डी वी डी जो है वो आपकी ओरिजिनली इनको हम एडवांस्ड ऑप्टिकल डिस्क बोलते हैं, यानी कि ए ओ डीज़। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ए ओ डी की फुल फॉर्म क्या है, एडवांस्ड ऑप्टिकल डिस्क, जो कि एच डी डी वी डी का ही अदर नाम है। एंड इनको बेसिकली डीवीडी, स्टैंडर्ड डीवीडी जो है उनके सक्सेसर के तौर पर डेवलप किया गया है। और जो एच डी डी वी डी होता है इसका जो फिजिकल साइज़ है अगर उसकी हम बात करें तो जो स्टैंडर्ड कॉम्पैक्ट डिस्क होती है, डीवीडी होती है 120 एम एम, तो इसी साइज़ में आपको देखने को मिलता है। और इसमें अगर हम इसकी स्टोरिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये आपका आ, कम से कम पंद्रह जी बी पर लेयर स्टोर कर सकता है। जैसे कि जो डीवीडी है, डीवीडी की अगर हम एक लेयर की बात करें तो उसकी एक लेयर में आपका सिर्फ 4.7 जी बी स्टोर होता है। यहीं पर अगर हम एच डी डी वी डी की बात करें तो इसकी एक लेयर की अगर हम बात करेंगे तो इसमें 15 जी बी का डेटा स्टोर हो जाएगा। तो यानी कि अगर यहाँ पर दो लेयर हो गई तो ऑन एन एवरेज 30 जी बी का स्टोरिंग यहाँ पर कैपेसिटी हो जाएगी एच डी डी वी डी में, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब जैसे कि आपका सीडी होता है सेम वैसे ही आपका एच डीवीडी होता है, वैसे ही आपका एच डी डी वी डी होता है। बस फ़र्क इसमें आ जाता है इसकी स्टोरिंग कैपेसिटी का और इसका जो विजुअलाइजेशंस होते हैं उसका।
उसके अलावा ऐसे ही एक चीज़ और होती है जिसको हम बोलते हैं ब्लू रे। तो ब्लू रे डिस्क जो होता है ये आपका नेक्स्ट जनरेशन ऑप्टिकल मीडिया है एंड ये जो है लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को जनरली स्टोर करता है and high definition videos and audios के स्टोरिंग के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पर जो लेज़र होता है उसको हम यूज़ करते हैं डेटा को रीड करने के लिए, स्मॉलर एरियाज जो होते हैं उस पर फोकस करने के लिए, ताकि जो डेटा है उसको हम स्टोर कर सकें। एंड यहाँ पर जो डिस्क का साइज़ होता है, ब्लू रे डिस्क का साइज़ सेम वही होता है जो कि आपका सीडी और डीवीडी में होता है। एंड ये जो है आपकी रीडेबल नहीं होती हैं स्टैंडर्ड सीडी एंड डीवीडी की तरह। एंड इसमें अगर हम बात करें स्टोरिंग की तो ब्लू रे डिस्क जो है अगर सिंगल लेयर की बात करें तो ट्वेंटी सेवन जी बी का डेटा एक लेयर में स्टोर कर सकता है। तो अगर हम डुअल लेयर की बात करेंगे तो ऑन एन एवरेज फिफ्टी जी बी तक का डेटा यहाँ पर हम स्टोर कर सकते हैं ब्लू रे डिस्क में। अच्छा, कौन सी तरह की डीवीडी में सीडी है, डीवीडी है, एच डी डीवीडी है, ब्लू रे डिस्क है, तो इनकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैच दी कॉलम करके क्वेश्चंस आ जाते हैं और प्रीवियस ईयर पेपर में इस तरह के क्वेश्चंस काफ़ी देखने को मिले हैं, इसलिए मैं हर चीज़ को हाईलाइट करते हुए चल रही हूँ यहाँ पर, तो आप लोग थोड़ा सा इसको फोकस कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपकी कॉम्पैक्ट डिस्क है, ये आपकी डीवीडी है, ये आपकी ब्लू रे डिस्क है। इनमें ज़्यादा डिफरेंस आपको साइज़ का नहीं दिखेगा, ज़्यादा कुछ आपको डिफरेंशिएशन पता नहीं चलेगा, बस हाँ थोड़ा सा आप आइडिया लगा सकते हो। जो ब्लू रे डिस्क होती है, ब्लू रे डिस्क में आपका ब्लू कलर का एसेंस दिखेगा और जो आपका डीवीडी है और सीडी है वो ऑलमोस्ट सेम ही होती है, उसको डिफरेंशिएट करना उतना आसान नहीं है, बट हाँ थोड़ा बहुत आप अगर इमेज से देखो तो थोड़ा सा आप अंदाज़ा लगा सकते हो, ठीक है। अभी हम आगे चलते हैं। बाकी उसमें सीडी में जो है, डीवीडी जो है उस पर लिखा भी होता है कि ये क्या है, तो वो तो आप देखकर पढ़ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट अगर हम बात करें आईपॉड की, तो आईपॉड क्या है? आईपॉड भी एक तरह का पोर्टेबल digital ऑडियो प्लेयर है जिसका डिज़ाइन करा गया था एप्पल कंप्यूटर के द्वारा। और ये बेसिकली जैसे कि जितने भी सॉन्ग्स होते हैं, गाने होते हैं, उनको सुनने के लिए बेसिकली इसका यूज़ ज़्यादा होता था। बाकी जितना भी डेटा है आपका, ऑडियोज़ हो गए, वीडियोज़ हो गए, जो भी चीज़ें हैं, तो उनके स्टोरिंग के लिए ही यूज़ करते थे बेसिकली। एंड स्टैंडर्ड जो आईपॉड स्टोर्स होते हैं on a built in hard drive, इसके अंदर ही एक हार्ड ड्राइव होती है। एंड स्मॉलर आईपॉड शफल होते हैं। एंड आईपॉड नैनो जो है वो आपका फ्लैश मेमोरी को यूज़ करते हैं। तो बेसिकली अलग अलग वेरिएंट्स हैं। सिंपल सी अगर हम बात करें, आईपॉड एक तरह का ऐसा डिवाइस है जहाँ पर हम जो भी ऑडियोज़ होते हैं उनको सुन सकते थे। तो पहले टाइम में इसका यूज़ करा जाता था। और इसमें अगर हम स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो एक जी बी से लेकर के वन ट्वेंटी जी बी तक की यहाँ पर स्टोरेज कैपेसिटी होती है। ये कैसा दिखने में होता है, कुछ इस तरह का रहता था, ठीक है।
अभी आगे चलते हैं। अच्छा, ये जो मैं डिवाइसेस बता रही हूँ बेसिकली इनका क्या काम होता है, इनकी स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है और ये क्या है, बस इतना आपको पता होना चाहिए, बाकी और डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ें जो हैं इन पर क्वेश्चंस बनते हैं, और क्योंकि ये जो है अब प्रेजेंट में यूज़ नहीं होते हैं, पहले होते थे, तो इस वजह से इनके बारे में ज़्यादा आइडिया भी नहीं होता है किसी को, तो इस वजह से इनके बारे में पता होना ज़रूरी है। और ये आपके क्वेश्चन पेपर में आपके क्वेश्चन इस तरह से बनते भी हैं। तो इस वजह से स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है, क्या होते हैं और क्या काम है इनका, इतना आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ऐसा ही एक होता है जून। जून जो है वो भी आपका एक तरह का digital म्यूजिक प्लेयर है जिसको कि माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था। जैसे कि आपका आईपॉड है वो एप्पल कंप्यूटर्स ने बनवाया था। जून जो है ये भी आपका digital म्यूजिक प्लेयर है जिसको कि आपका माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया है। इसकी स्टोरेज कैपेसिटी है आपके thirty G B data and इसमें जो है आप digital फ़ोटोज़ भी इसमें स्टोर कर सकते हो। उसके अलावा a user can share full length track, home recordings, playlist and pictures wirelessly from one Zune player to another. तो अगर एक जून प्लेयर को कुछ डेटा शेयर करना है, पूरे ऑडियोज शेयर करने हैं, रिकॉर्डिंग शेयर करनी है, कोई प्लेलिस्ट शेयर करनी है, तो वो दूसरे जून प्लेयर के साथ में बहुत ही आराम से डेटा को शेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है आपका जून और ये कुछ इमेज इस तरह की रहती है। बाकी नेक्स्ट अगर हम बात करें फ्लैश मेमोरी कार्ड्स की, तो फ्लैश मेमोरी कार्ड्स क्या हैं, जो आपके एसडी कार्ड्स होते हैं और जो आपके जो आपके जो मोबाइल फ़ोन्स होते हैं उसमें एडिशनल डेटा के स्टोरेज के लिए हम अलग से कुछ मेमोरी कार्ड्स डालते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हो कुछ इस तरह से रहते हैं। तो ये क्या है, solid state electronic flash memory है, डेटा स्टोरेज डिवाइसेस हैं एंड इनका यूज़ हम digital camera, cell phones, handheld devices, laptop, computers, digital music players, video game consoles and other electronic devices, उन सब में हम यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें फ्लैश मेमोरी कार्ड्स के, तो ये अलग-अलग टाइप के होते हैं, वो आप यहाँ पर इस टेबल में देख सकते हो। सबसे पहला आपका एसडी कार्ड, जिसको हम सिक्योर digital बोलते हैं, फुल फॉर्म याद रखना बहुत ज़रूरी है, डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा यहाँ से। ठीक है, तो सिक्योर digital कार्ड, तो इसमें आपका स्टोरेज होता है एट एम बी से लेकर के फोर जी बी तक का। सी एफ कार्ड, जिसको हम कॉम्पैक्ट फ्लैश कार्ड बोलेंगे, इसमें टू एम बी से लेकर के हंड्रेड जी बी तक। एम एम सी, जिसको कि आप मल्टी मीडिया कार्ड बोलोगे, इसमें मैक्सिमम होता है एट जी बी तक का स्टोरेज। एम एस, जो कि आपका मेमोरी स्टिक है, ये आपका फोर एम बी से लेकर के थर्टी टू जी बी तक। एक्स डी पिक्चर कार्ड जो है, इसको शॉर्ट में एक्स डी बोलते हैं, ये आपका एट जी बी तक का स्टोरेज कैपेसिटी है। और एस एम यानी कि स्मार्ट मीडिया में आपका टू एम बी से लेकर के one twenty eight M B तक का स्टोरेज कैपेसिटी है।
अब यहाँ पर जो टेबल बनी हुई है ये आपको याद होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो ये स्टार मार्क है, आपको इसको बहुत अच्छे से याद करना पड़ेगा। ठीक, आगे नेक्स्ट अगर हम बात करें यूएसबी फ्लैश ड्राइव्स की, तो यूएसबी फ्लैश ड्राइव्स बहुत आसान है। जो आप प्रेजेंट में पेन ड्राइव्स यूज़ करते हो जिसको कि हम यूएसबी फ्लैश ड्राइव्स बोलते हैं, ये भी आपका डेटा स्टोरेज डिवाइस है। इसको अगर हम इसके अदर नेम की बात करें, बहुत सारे होते हैं, जैसे कि पेन ड्राइव है, थंब ड्राइव है, जंप ड्राइव है, यूएसबी कीज़ हैं, USB stick, key drives, vault drives. तो ये सारे यूएसबी फ्लैश ड्राइव्स के अदर नेम्स होते हैं, ये सारे आपको याद होने चाहिए। उसके अलावा नैंड फ्लैश मेमोरी जो है एक तरह का नॉन वोलेटाइल स्टोरेज टेक्नोलॉजी है। नैंड फ्लैश मेमोरी क्या है, जो आपकी यूएसबी फ्लैश ड्राइव्स होती हैं इसमें जो डेटा स्टोरेज डिवाइस है ये एक तरह का नैंड टाइप का फ्लैश मेमोरी डेटा होता है। एंड ये अब नैंड फ्लैश मेमोरी है क्या, ये एक तरह का नॉन वोलेटाइल स्टोरेज टेक्नोलॉजी है that does not require power to retain data. Data को स्टोर करने के लिए उसको किसी भी तरह की पावर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो जो भी इस तरह का मीडियम होगा उसको हम बोलेंगे नैंड फ्लैश मेमोरी। एंड इसके अगर हम इम्पोर्टेंट गोल की बात करें, so NAND flash development has been to reduce the cost per bit and to increase maximum chip capacity so that flash memory can compete with magnetic storage devices such as hard disk. तो ये आपका हो गया यूएसबी फ्लैश ड्राइव्स जो कि आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और ये कुछ इस तरह की होती हैं। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको जितने भी डिवाइसेस के बारे में हमने पढ़ा है समझ में आ गया होगा। अब यहाँ तक हमने वो सारे डिवाइसेस को पढ़ा जो कि आपके प्रीवियस ईयर पेपर में कहीं ना कहीं पूछा गया या कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस रखता है। इनकी स्टोरेज कैपेसिटी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ज़रूर से उस पर थोड़ा सा फोकस करिएगा, ठीक है। अब इसके बाद में कुछ ऐसे डिवाइसेस हैं, बेसिकली बहुत सारे डिवाइसेस हैं, बहुत सारे आपके इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस हैं, digital एविडेंसेस हैं, जिसके बारे में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। और ये काफ़ी सारी लंबी सी लिस्ट है तो उसको हम आगे कवर करेंगे। बाकी अभी यहाँ पर इस वीडियो को करते हैं एंड। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। बाकी कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, आप लोग पूछ सकते हो हमारे टेलीग्राम नम-, TELEGRAM CHANNEL पर। बाकी व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, आप यहाँ पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। फेसबुक चैनल, अ, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम है, वेबसाइट है, जहाँ पर भी आपको सूटेबल लगे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी वेबसाइट एंड टेलीग्राम ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितनी भी पीडीएफ्स रहती हैं वो सारी आपको यहीं पर मिलेंगी। वेबसाइट पर आपको बहुत सारा अदर कंटेंट देखने को मिलता है, तो ये सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो यहाँ पर विजिट ज़रूर से कर लीजिएगा। बाकी वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.